Ghumakad Foodie India आप लोगों को लेके आ चुका है उत्तर प्रदेश के अंदर और आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि भाई जो अपने घरों के अंदर आप चावल बनाते हैं, खाते हैं, वो साफ सुथरा चावल आप तक कैसे पहुंचाते हैं हमारे किसान भाई। तो ये देखिए, ये धान कूटने की मशीन है जिसमें यहाँ पर धान डाला गया है बोरिया के अंदर से। आप मेरे हाथ में देख सकते हैं, उसमें थोड़ा सा भी कचरा आपको दिख रहा होगा, लेकिन बने रहिए वीडियो में, मैं आपको दिखाऊंगा कि एकदम शाइनिंग और नीट एंड क्लीन चावल कैसे निकलता है। तो ये देखिए, यहां से ये धान धीरे धीरे मशीन के अंदर जा रहा है। भाई एक जमाना था जब हिंदुस्तान के अंदर ना हमारे किसान भाई सर के ऊपर बोझा उठा करके कई किलोमीटर जाते थे धान कुटवाने के लिए, लेकिन आज टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि धान कुटवाने के लिए जाना नहीं है, बल्कि मशीन आपके द्वार पे आपके घर के आगे खड़ी है। और ये देखिए, जो पहला प्रोसेस है धान डालने के बाद यहाँ पर साफ सफाई का वो हो रहा है, यहाँ पर धान अलग हो रहा है और कचरा अलग हो रहा है। उसके बाद धीरे से ये मशीन के प्रोसेस होने के बाद यहां से उसके ऊपर की रही परत जो भूसी बोलते हैं वो अलग हो रही है। देख सकते हैं आप लोग, एकदम दूर जाकर के अलग हो रही है वो। और बता दूं, ये ठंडियों के अंदर हमारे मुर्गी फार्मिंग करने वाले लोग खरीद के ले जाते हैं और मुर्गियों के नीचे बिछाते हैं ताकि उनको गर्माहट रहे। और दूसरी चीज कि इससे बनता है खाद, क्योंकि इसके अंदर जो रहता है उनका मल मूत्र, उससे इसका खाद यूज होता है और इसको फिर से खेतों में डाला जाता है। और भाई चार साल तक फिर उसमें खाद की कोई आवश्यकता नहीं रहती है, क्योंकि इतना ये कारगर खाद बनता है। और जबकि ये किसानी है भाई, यहाँ पर हर चीजों का इस्तेमाल हो जाता है। और आपको एक कमाल की बात बता दूं कि यहाँ पर धान कूटने के लिए आपके द्वार पर आकर के भी यहाँ पर एकदम कोई चार्ज नहीं लिया जाता, निःशुल्क। ये देखिए, सेकंड प्रोसेस यहाँ पर हो रही है, जहां पर अभी धान की सेकंड वाली परत निकाली जाएगी। यहां से प्रोसेस होने के बाद यहां पर जो इकट्ठा हो रहा है पाउडर फॉर्म में, इसे बराम बोलते हैं। और ये जो भाई साहब है, ये इस बराम को ले जा करके हजारों के भाव में बेचते हैं, इसीलिए आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाता। और भाई इसी बराम से बनता है कपिला पशु आहार, जिसे खाने के बाद हमारी गाय और भैंस देती है तरोताजा दूध। तो यहां पर उसके बाद थर्ड प्रोसेस आप देख सकते हैं कि सेकंड वाली परत उतरने के बाद चावल आ रहा है और चावल यहां से अभी भी साफ नहीं हुआ है, बने रहिए हम आपको दिखाते हैं। उसके बाद जो चावल की पूरी प्रोसेस हुई यहां आ रहा है और यहां पर आकर के चावल एकदम बढ़िया से नीट एंड क्लीन हो चुका है, लेकिन अभी भी प्रोसेस होगी, नीचे जाएगा और थोड़ा साइनेबल होगा ये चावल। और उसके बाद यहाँ पर फाइनल स्टेप होता है हमारे चावल का निकलने का।
चावल यहाँ से निकल रहा है और नीचे की तरफ गिर रहा है। और ये देख सकते हैं आप लोग, उसमें जो जो टुकड़े होते हैं जिसको खुद्दी बोलते हैं चावल का, वो अलग गिर रहा है और जो खाने लायक चावल है वो यहाँ पर अलग तगाड़े में गिर रहा है। लेकिन इस जो खुद्दी का भी आपको मैं यूज बता दूं, इसका भी इस्तेमाल होता है। मेरे हाथ में आप देख सकते हैं, इस खुद्दी को भी पिसाया जाता है और पिसाने के बाद आटे की तरह ही इसका यूज होता है। उत्तर प्रदेश में मशहूर या बिहार की मशहूर जो लिट्टी चोखा की बात करें तो इससे वो बनता है लिट्टी। और ये चावल इसी तरीके से स्टॉक किया जाता है, बेचा जाता है, सालों साल खाया जाता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले सफर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. जय जवान जय किसान। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमसे जुड़े रहिए। हम आपको दिखाएंगे पूरे इंडिया से ऐसी ही अमेजिंग सी खाने पीने।